सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी Classes को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हों, चाहे आप किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। अगर आप B A, B S C, B com, M A, M S C, M com या फिर किसी भी अदर कोर्स के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए वीडियो इस तरह से खास होने वाली है। आपको बता दें कि बिना परीक्षा के सभी छात्र छात्राओं को प्रमोट किया जा रहा है और ये कोई अफवाह नहीं है, ये बिल्कुल ठीक न्यूज़ है। और इसके लिए शासन ने तीन कुलपति की कमेटी बनाई है और किस तरह से आपको पास किया जाएगा और कब तक आपका रिज़ल्ट घोषित किया जाएगा, ये सभी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इसीलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके अपने अदर फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, बिना परीक्षा प्रमोट होंगे छात्र छात्राएं, शासन ने बनाई तीन कुलपतियों की कमेटी। यहाँ पर तीन कुलपति हैं, तीन विश्वविद्यालय के कुलपतियों की मीटिंग बनाई गई है और कमेटी बनाई गई है। और यहाँ मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन-कौन से तीन विश्वविद्यालय हैं जिनकी कमेटी बनाई गई है। तो आप ये समझ लीजिए कि आपके तीन विश्वविद्यालय के कुलपति हैं तो आप तीन तो पक्का पक्का प्रमोट हो चुके हैं ऑलरेडी। कोरोना की वजह से मुख्य परीक्षाओं व सेमेस्टर परीक्षाओं की को पंद्रह मई तक स्थगित कर दिया गया था, लेकिन जिस तरह के हालात हैं उससे यही लग रहा है कि इस बार परीक्षाएं कराना संभव नहीं है। ऐसे में छात्र छात्राओं को अगली कक्षा में प्रमोट करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। शासन ने गुरुवार को विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रमोट करने के लिए तीन विश्वविद्यालय के कुलपतियों की समिति बनाई है। समिति में एमजेपी रोहिलखंड विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर कृष्णपाल सिंह, लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आलोक कुमार राय और छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर के कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक को शामिल किया गया है। यह समिति एक सप्ताह में शासन को रिपोर्ट सौंपेगी। फिर शासन ने सभी विश्वविद्यालयों को मई माह में परीक्षाएं आयोजित कर 20 जून तक परीक्षा परिणाम घोषित करने के निर्देश दिए थे, लेकिन एमजेपी रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने 1 मई से स्नातक की और मुख्य परास्नातक की मुख्य परीक्षाओं को शेड्यूल जारी कर दिया था। सेमेस्टर परीक्षाएं शुरू हो चुकी थी, लेकिन इन्हें रोकना पड़ा था।
पंद्रह अप्रैल को शासन ने आदेश जारी किया था कि परीक्षाएँ पंद्रह मई तक स्थगित की जाती हैं और उसके आ, उसके बाद हालात के आधार पर निर्णय लिया जाएगा। शासन ने एक बार फिर से परीक्षाएँ कराने को लेकर विश्वविद्यालयों से रिपोर्ट मांगी। तो रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने 10 जून से परीक्षाएँ कराने की बात कही थी, लेकिन अभी तक हालात ठीक नहीं हुए हैं। यही वजह है कि शासन ने छात्रों को प्रमोट करने की तैयारी शुरू कर दी है। गुरुवार को उच्च शिक्षा अनुभाग के विशेष सचिव अब्दुल समद ने पत्र जारी किया है कि कोरोना के चलते शैक्षिक सत्र 2020-21 की मुख्य परीक्षा व सेमेस्टर की होने वाली परीक्षाओं के बिना ही अध्ययनरत छात्र छात्राओं को अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया जाए। और यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको किस तरह से प्रमोट किया जाएगा, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। यहाँ पर स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के लिए एक मानक तैयार किया जाएगा, एक दिशा निर्देश तैयार किया जाएगा। ऐसा इसलिए किया जाएगा क्योंकि मानक तैयार इसलिए किया जाएगा क्योंकि पिछली बार छात्रों को प्रमोट किया गया था, जिसमें प्रथम वर्ष के छात्र बिना परीक्षा के ही द्वितीय वर्ष में प्रमोट हो गए थे और द्वितीय वर्ष के छात्र जो है वो प्रथम वर्ष के आधार पर दूसरी कक्षा में प्रमोट हो गए थे। लेकिन जो छात्र पिछली बार प्रथम वर्ष के आ, में प्रमोट हुए थे, उन्हें इस बार दूसरी कक्षा में प्रमोट कर तीसरी कक्षा में भी प्रमोट कर दिया जाएगा। तो ये तो एक चुनौती हुई, क्योंकि फ़र्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनको सेकेंड ईयर में प्रमोट कर दिया गया बिना परीक्षा के। अब फिर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट को फिर से बिना परीक्षा के प्रमोट कर दिया जाएगा थर्ड ईयर में, तो उनका रिजल्ट बनाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए कुछ मानक तैयार किए जाएंगे जिससे कि दो साल बिना परीक्षा के उनकी जो रिज़ल्ट है उसको कैसे तैयार किया जाएगा, इसके आधार पर छात्रों को ही प्रमोट किया जाएगा। एक मानक तैयार किया जाएगा और जल्द ही आपका रिज़ल्ट घोषित कर दिया जाएगा। यह आज तक की सबसे बड़ी अपडेट है। इसीलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। जैसे ही आपकी परीक्षा से जुड़ी कोई भी अपडेट आती है आपको हमारे वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। Thanks for watching my video.